नमस्कार, Punyashlok ahilyabai शो में इस वक्त भेद खुल सकता है धन्ना सरदार जी का। जी हाँ, कैसे? तुको जी पीछे पीछे गए, आकर के बात बता दी, मगर उनके लोग तुको जी के जो विश्वास पात्र हैं वो अभी भी धन्ना सरदार का पीछा कर रहे हैं, देख रहे हैं वो क्या काम कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। ऐसी संभावना है पूरी की पूरी अभी भी। और धन्ना सरदार जी ने कहा है कि वो मिलकर आते हैं किन से? नदी, कुएं, तालाबों से, यानी कि देख कर आते हैं दूसरे गांवों में, आसपास के गांवों में कि कहीं दूषित पानी तो ना हो। तो उस दूषित पानी के देखने के बहाने वो कहाँ जाएंगे? वो जाएंगे अपने उन साथियों के पास में उनसे मिलने जो मालवा छोड़ करके कहीं दूर निकल गए हैं, जो घुसपैठिए थे, जो नकली सैनिक बन के जाया करते थे लोगों से, किसानों से जबरन लगान वसूलने के लिए। मुझे संभावना इस चीज़ की पूरी लगती है कि हो ना हो वो लोग धन्ना सरदार से मिलेंगे और ये बात पहुंच जाएगी मल्हार राव सूबेदार जी तक। क्यों कि वो कुछ संदिग्ध लोगों से मिले धन्ना सरदार जी, या फिर उन चित्रों वाली बात आ जाए, क्योंकि तुको जी ने तो वो चित्र देखे हैं, बनवाए भी हैं उन घुसपैठियों के जिन्होंने किसानों को मारा है और लगान वसूला करते थे। तो वो चित्र वाले जो चेहरे हैं वो हूबहू वहाँ पर दिखाई दे सकते हैं तुको जी को भी धन्ना सरदार से वार्तालाप करते हुए, या फिर कोई और इंसान। हो सकता है देवी अहिल्या भी मार्ग से लौटते वक्त देख ले धन्ना सरदार को उन घुसपैठियों से बात करते हुए, हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, वो अपराधी हैं और दोनों अपराधी हैं, बल्कि धन्ना सरदार भी और वो लोग भी। तो धन्ना सरदार अपने उन गुर्गों से, अपने उन साथियों से मुलाकात अवश्य करेंगे, उन्हें बताएंगे क्या कुछ चल रहा है। और हो सकता है वो लोग भी जब पैसा ख़त्म हो गया हो इस वजह से धन्ना सरदार से मिलने के लिए वहाँ पर पहुँचें। तो बात यह है, मुझे ऐसी पूरी संभावना लग रही है कि धन्ना सरदार और वो जो मुजरिम हैं, जो अपराधी हैं, उनमें वहाँ पर मुलाकात अवश्य होगी और ये बात पहुँचेगी मल्हार राव सूबेदार जी तक, अवश्य पहुँचेगी। क्यों? क्योंकि हो सकता है देवी अहिल्या को मार्ग से लौटते वक्त धन्ना सरदार जी दिखाई दे जाए, ऐसी पूरी संभावना है। बहुत बार ऐसा ही हुआ है, देवी अहिल्या जब भी बाहर गई है किसी काम के लिए तो कोई घटनाक्रम घट रहा हो, कोई अपराध हो रहा हो, तो वो लोग देख ही लेते हैं। और क्या होता है वहाँ पर तुको जी के विश्वास पात्र हो सकते हैं, वो भी देख लें, संदिग्धों के साथ मिल रहे हैं आकर के बात बता दें, या फिर खुद तुको जी दोबारा से पहुँचे वहाँ पर और देख लें धन्ना सरदार को उन अपराधियों के साथ में मिली भगत करते हुए, बातचीत करते हुए, और उनके चेहरे के जो भाव हैं, बातों का जो तरीका होगा वो बता ही देगा कि वो प्रेम भाव से बात कर रहे हैं या कुछ जानना चाहते हैं या फिर एक अपराधी से बात कर रहे हैं। तो ये बात हो ना हो अब धन्ना सरदार के लिए बड़ी मुश्किलें लाने वाली हैं वहाँ पर, क्योंकि अब धन्ना सरदार का घड़ा जो पाप का है भर चुका है। और हम भी यही चाहते हैं कि बहुत दिन हो गए हैं देखते देखते धन्ना सरदार खुले में घूम रहे हैं अपराध करके, अब वो सलाखों के पीछे होने चाहिए, धय से धनेश्वर बाहर होना चाहिए और धय से धन्ना सरदार सलाखों के अंदर होना चाहिए। पूरी संभावना है, मुझे ऐसा लग रहा है। यदि नहीं है या कुछ और भी हो सकता है तो कृपया करके आप अवश्य बताइएगा।